दोस्तों, आज हमारे स्टूडियो में एक बहुत ही बढ़िया actor, writer, director and theatre personality है, neeraj vora. हाल ही में आपने उन्हें bol bachchan में देखा and what a performance. Friends, let's welcome Neeraj Vora. Neeraj ji, welcome to ETC Bollywood Business.
Thank you.
इतनी टोपियाँ आप पहनते हैं, actor की, director की, writer की, थिएटर actor की, अब थिएटर प्रोडक्शन की, तो कैसे मैनेज करते हैं?
सी, हम जब भी कोई भी काम करते हैं लाइफ में तो हम उस, हमें उस काम से थोड़ा सा डाइवर्जन चाहिए कि जैसे अगर कोई आदमी नौ से नौ या नौ से छः नौकरी करता है तो आके या तो वो फैमिली के साथ कहीं घूमने जाता है या टीवी देखता है या कुछ भी करता है।
हम्म।
तो मेरे लिए जब हम एक्टिंग से डाइवर्जन चाहते हैं तो राइटिंग कर लेते हैं, राइटिंग से डाइवर्जन चाहते हैं तो कोई फिल्म कंसीव करते हैं जो हम डायरेक्ट करें, और साथ-साथ थिएटर प्रोडक्शन भी एक अच्छा सा डाइवर्जन देता है। तो हमको जीना मरना उसी अरीना में है जिससे हमें प्यार है।
<laughs> और सबसे ज्यादा प्यार किससे है, एक्टिंग से या ऐसा कुछ बोलना मुश्किल हो जाता है?
देखिए, मेरा अगर आप बैकग्राउंड चेक करें तो मेरे पिताजी पंडित विनायक वोरा एक क्लासिकल म्यूजिशियन थे जो तार शहनाई बजाते थे।
हम्म। करेक्ट,
तो मैंने बचपन से उस माहौल में मैं बड़ा हुआ जहाँ फिल्म के गाने, फिल्मों की बातें, फिल्मों की कोई चीज़ अलाउड नहीं थी।
बिल्कुल।
But my mother was so much interested in movies के चुपचाप पापा को मत बोलना करके हम फिल्में देखते थे।
<laughs>
So I gathered all the cinema through my mother very secretly.
Because she was a film buff.
She was a total film buff.
Hmm,
तो राइट फ्रॉम कुंदनलाल सहगल के ज़माने से लेके आज तक की जो कोई भी पिक्चर है मैंने जानी समझी या देखी, थैंक्स टू माय मॉम। तो सिनेमा के साथ साथ क्लासिकल म्यूजिक का भी एक शौक सुनने का बना।
हम्म, हम्म,
तो आज भी अब जब भी मेरे पिताजी की डेथ एनिवर्सरी आती है तो मैं एक शास्त्रीय कार्यक्रम करता हूँ, किसी न किसी, अ, मतलब बड़े गवैये को बुला के, सो दैट वो एक स्मृति कायम रहे और हमें वो शौक है।
हम्म।
ये नहीं कि हमें किसी ने कोई कंपलसरी बोला है, but everything is managed only because हमारी फितरत में म्यूजिक था, लिटरेचर था और उसी की बदौलत सिनेमा था। इंटरेस्ट हमारा सिनेमा में इसीलिए हुआ because music, literature, everything drove me towards that.
But जब आप छुपकर अपने पिताजी से छुपकर अपनी मम्मी के साथ इतनी फिल्में देखते थे, कहीं जहन में ये बात आई थी कि मुझे भी इस film industry का हिस्सा बनना है? कभी ऐसा सोचा था?
Always, Always, because see I had a good memory.
really?
तो जो पिक्चर देखता था वो अपनी बिल्डिंग की जो टाकी होती है ना, उस पे बैठ के सबको मैं नरेशन देता था कि, और full picture shot to shot, how to, how to narrate the film in a manner that they will also feel that they have seen the film now.
हम्म। अच्छा, seen the film. हाँ, हाँ, हाँ।
तो वो उसने मुझे एक थोड़ा सा कौशल्य दिया narration, art of narration, because वो कहानी कहने का मेरा सिलसिला बचपन से रहा।
hmm, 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 और स्कूल डेज में, कॉलेज डेज में थिएटर करते थे आप?
हाँ, स्कूल में करते थे, कॉलेज में करते थे। फॉर्चुनेटली हम लोग को मौका है, मतलब मैं सच कहूँ ना तो आज मुझे जो कुछ भी सिनेमा में जो भी मैं हिस्सा बना हूँ, it's mainly due to my luck, because when we were small तो राजेश रोशन जी का घर बाजू में था, तो उन्होंने मेरे पिताजी को बोला आपके यहाँ बच्चे म्यूजिक सीखते हैं, हमको कोरस में चार पाँच छः बच्चे चाहिए।
क्या बात कर रहे हैं? हाँ हाँ।
तो हमारा दाव लग गया, हमने किशोर कुमार के साथ राजेश रोशन के यहाँ चाइल्ड कोरस में, फिर अमिताभ बच्चन ने ज़िंदगी में जो पहला गाना गाया उसमें हम कोरस में थे।
हम्म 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 ओ my God.
वो न, जो नटवरलाल का गाना था ना, मेरे पास आओ मेरे दोस्त, उसमें हम लोग सब कोरस में थे।
हम्म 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 मेरे पास आओ मेरे दोस्तों।
देखिए फिल्म को हम बाहर से देखते हैं, लेकिन जो फिल्म लाइन से जो बच्चे आते हैं उनके लिए डबिंग क्या है, मिक्सिंग क्या है, बैकग्राउंड क्या है, वो कोई नई बात नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो हमने रिकॉर्डिंग प्रोसेस देखा, तो वो नेचुरल फ्लो में मेरे को जैसे कि मेरा जन्म ही शायद अरीना में आने के लिए हुआ था, तो वो चीज़ें मुझे सामने से आती गई।
हम्म अच्छा, आपके पिताजी को कहा कि कोरस, बच्चे के कोरस सिंगर्स के लिए चाहिए, तो आपके पिताजी ने ना नहीं बोला?
हाँ, तो पिताजी ने बिल्कुल नहीं, मेरे पिताजी when he found out कि यार ये बच्चे तो पिक्चरों के बड़े मैड क्रेजी है, then my father stood in a long queue in Minerva and got the ticket for us for Sholay.
हाँ। हम्म।
पिताजी लेके आए तो और उन्होंने फुल आज़ादी दी थी, आपको जो बनना है, आपके दिल में जो आता है वही करो, ये नहीं कि मैं कहता हूँ तो आप यही करो। तो फिर हरफन मौला बन गए हम, कभी म्यूजिक, कभी ये, कभी वो।
और फिल्मों में acting,
See acting also, because we were struggling very hard to mainly to be an actor.
that also was by chance?
It includes me, Ashutosh Gowariker, all college friends, Deepak Tijori, Makarand Deshpande, एक ही कॉलेज में, एक ही campus I would say, they were in NM, I was in Mithibai, but canteen was common.
अच्छा, hmm आप सब एक ही कॉलेज में पढ़े हैं? हम्म hmm hmm Mithibai, Yes yes.
और बच्चे तो पहले कैंटीन में मिलते हैं ना।
<laughs>
तो जब भी हम कला का कोई director को इनको मिलने जाते थे तो सब आशुतोष गोवारिकर हमारा लीडर था, चलो यार आप लोग बैठे रहे तो किसी को मिलते हैं, कुछ रोल मिल जाए।
अच्छा। हम्म
तो इस तरीके से हमारी शुरुआत हो गई कि थिएटर हम लोग करते थे और एक कॉलेज में नाटक बहुत सक्सेसफुल हुआ।
हम्म हम्म हम्म
तो केतन मेहता साहब ने वो नाटक देखा, उन्होंने हम सबकी कास्टिंग कर ली for a film called Holi.
हम्म हम्म Correct.
वो आमिर खान साहब की भी पहली पिक्चर है, वो हमारी भी पहली पिक्चर है।
हम्म हम्म
आशुतोष गोवारिकर भी उसमें actor था, मैं भी था, और कई सारे लोग जो आज कोई director, कोई टेक्नीशियन, कोई म्यूजिक director, कोई अलग-अलग चीज़ें सब लोग बन गए।
हम्म हम्म
1984 में होली जो हुई, that was our first experience for such a long spell in cinema.
hmm हम्म
कहीं पे एक आध हाथ आया हो या एक आध डायलॉग आया हो, ऐसा तो हो चुका था, बट प्रॉपर रोल जिसको बोलते हैं वो तजुर्बा हमारा होली था।
हाँ, मगर ये प्रॉपर रोल, हाँ हाँ हाँ।
और वहां से फिर हम लोग एक्टिंग की स्ट्रगल करते करते कब writer बन गए, कब डायरेक्शन में आ गए, कब तो We had a great journey thanks to Holi.
और ये writer मजबूरी में बनना पड़ा कि शौकिया थे या मतलब कैसे?
सी, इसमें दोनों बातें हैं कि एक्टिंग की स्ट्रगल करते थे, एक पॉइंट पे हमको ऐसा एहसास हुआ कि we are as character actors, we are highly paid junior artist.
हम्म हम्म हम्म
कोई अहमियत, कोई बात या कोई फुल सेटिस्फेक्शन या आपके हाथ में कोई अ, सूत्र आप धारण नहीं कर पा रहे हैं, आपके हाथ में कोई क्रिएटिव कंट्रोल नहीं है। सी, शुरू शुरू में अच्छा लगता था कि मैं सिनेमा में एक काम किया और मेरा अभी मेरा सीन आएगा, देख देख देख, उसमें मजा आता था शुरू शुरू में।
हम्म
बाद में क्या हो गया, it became like a job कि ये पिक्चर में है, बैठो बैठो बुलाएंगे तुमको, बैठो।
हम्म हम्म
वो धीरे धीरे एहसास हुआ कि we are having no respect truly speaking and we don't have any control of ourselves कि हमें कुछ करना है या हमें कोई रंग, एक टाइप के कैरेक्टर में अगर आप फिट हो गए तो you are always called as that type cast.
hmm हम्म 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 हम्म
तो मैं थोड़ा इस बात से सोच में था कि कुछ और भी करना चाहिए।
हम्म
थिएटर में तो हम सब करते हैं, लिखते भी हैं, सब खुद ही करते हैं रादर।
करेक्ट करेक्ट
तो then me, Ashutosh, we all got together and we decided to make a film of our own.
हम्म
Deepak Tijori हम लोग ने मिलके पहली पिक्चर बनाई, पहला नशा।
करेक्ट।
आशुतोष गोवारिकर हमारे director, I was the writer and I was also the music director.
director थे। hmm Correct.
Neeraj और उत्तंग ये नाम से हमने म्यूजिक किया मेरे छोटे भाई के साथ।
नीरज उत्तंक, यस यस।
तो म्यूजिक तो अच्छा था, स्क्रिप्ट बड़ी खराब थी, लेकिन हमें काम, हाँ हाँ, और काम हमको राइटिंग का ही मिलते गए।
आपने ही लिखी थी पूरी स्क्रिप्ट? हम्म
नेक्स्ट पिक्चर आई बाजी,
हम्म आमिर खान की।
आमिर खान की बाजी लिख रहा था, तो उसमें डायलॉग तो संतोष सरोज साहब लिख रहे थे, लेकिन एक सीन में मैं थोड़ा कॉमेडी गैग्स ऐड कर रहा था।
हम्म
तो Aamir observed it and he said, would you be interested in writing a comedy, a romantic comedy which I am making with Ram Gopal Varma called Rangeela.
Really Aamir Khan ने आपको मतलब पिकअप किया?
बोला। और रामू साहब आए थे शूटिंग में, उन्होंने मिलवाया।
वाओ। हाँ हाँ हाँ।
तो रामू जी ने कहा कि देखो महबूब साहब जो हैं लिरिक writer, वो डायलॉग लिख रहे हैं, उसके साथ आपको लिखना पड़ेगा।
हम्म जॉइंट डायलॉग writer.
हाँ, I don't mind.
हाँ।
तो शुरू हुआ, पहले तो उन्होंने मेरे को वहीं के वहीं चार पांच ऐसे नरेट किए सीन और लिखवाए, मैंने लिखे, उनको बहुत पसंद आए।
हम्म राम गोपाल वर्मा को। हाँ हाँ।
और उसके बाद इमीडिएटली महबूब साहब ने पिक्चर छोड़ दी because of some other lyric का उनका काफी काम चलने लगा था।
नॉट बिकॉज Neeraj Vora आ गए हैं, definitely not, of course of course.
No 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 no, he had his own this thing. So then I took over the film.
हाँ हाँ।
And halfway, because I was also acting in Akele Hum Akele Tum, I was also handling theatre.
करेक्ट। हम्म
तो that time Sanjay Chhel was assisting me.
हम्म हम्म हम्म
तो I called him कि भैया तेरे को एक मौका दे रहा हूँ, तू भी मेरे में को writer आ जा और तू संभाल, क्योंकि राम गोपाल वर्मा में mostly we have to be present on the set,
sets वो चाहते हैं कि writer प्रेजेंट हो।
क्योंकि उनकी उस वक्त, आज तो हिंदी हमसे ज्यादा अच्छी हो गई, वीक थी, तो he needed a support.
हाँ, मगर उस वक्त हिंदी थोड़ी वीक थी। हम्म
So Sanjay was also there. And then, uh, when the film got released, It just gave me a complete status of writer. तो फिर एक्टिंग कहीं छूट गई और राइटिंग शुरू हो गई।
Correct. That was a big hit.
Wicket. और उसके बाद तो फिर राइटिंग का काम इतना चला मेरा, इतना चला और इतना चलता ही रहा।
हम्म।
विद गॉड्स ग्रेस हम लोग ने मोस्ट ऑफ द पिक्चरें जो करी वो अच्छी गई, और खास करके मेरी जोड़ी बन गई प्रियदर्शन के साथ। वो भी कैसे बनी कि I was acting in Virasat, I was only acting.
hmm हम्म
तो उसमें करते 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 हमारी ट्यूनिंग हुई, तो उन्होंने कहा नेक्स्ट पिक्चर आप लिखेंगे, and that was this film called Hera Pheri.
हम्म। मगर प्रियदर्शन की फिल्मों में जो क्लाइमैक्स सीन्स होते हैं इतने एग्जैजरेटेड होते हैं, मुझे तो पर्सनली बहुत बहुत बढ़िया लगते हैं, but there is one section of the audience जो सोचती है कि ये क्या नॉनसेंस क्यों दिखा रहे हैं। तो ऐसा आपको भी सुनने मिला होगा कि
सुना, हमने तो झेला भी है। अगर आपकी क्लाइमैक्स में अबाल वृद्ध मनोरंजन है, बच्चों से लेके बड़ों तक अगर एंटरटेनमेंट है, तो फिर मुझे लगता है कि उसमें कोई भी एग्जैजरेशन है वो माफ होना चाहिए, because then it is very entertaining no.
हम्म हम्म very true, correct, and entertainment should be the catch word.
Entertainment, see, if you want to say something to people, why don't you go into bulk SMS?
Hmm hmm
Why you make a film?
<laughs>
Just go for a bulk SMS and world will receive.
correct.
Don't smoke, don't do this, don't do that.
Hmm.
उसके लिए आप पिक्चर बना रहे हो। All through I have to go through with the family, buy tickets, be there and then just get a message. No, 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 no. You have to entertain. And if your message is a byproduct, message are very good, very nice.
Well and good, well and good. Hmm hmm
But message देने की, कुछ कहने के लिए हम पिक्चर बनाते हैं, वो बात मुझे तो हजम नहीं होती।
Neeraj ji, आप बचपन से मजाकिया हैं?
नहीं, मैं actually I have inherited from my father.
हाँ हाँ, he had a good sense of humour.
He had a tremendous sense of humour.
Hmm
मेरी अपनी जो कुछ भी अगर अचीवमेंट उसको कह सकते हैं तो उसमें सबसे बड़ा योगदान मेरे माँ बाप का है और मेरे भाग्य का है, मतलब ऊपर वाले का, क्योंकि that is the only way I could achieve that. और आज भी जो भी हम लोग कर रहे हैं ना, I am fortunate that I am having friends like Aamir and Ashutosh and you know let me say Komal Nahta.
अरे
So I am getting very good responses even in what I do. अगर मैं कोई गलत चीज करूं तो आप कान पकड़ लेंगे।
नहीं, बट आपका काम ही इतना अच्छा। <laughs> नहीं, मैं एक्चुअली यही कहने वाला था कि आप अपने माँ बाप को क्रेडिट दे रहे हैं, श्रेय दे रहे हैं, तो वेरी गुड। आप भाग्य को भी दे रहे हैं, वेरी गुड, बट टैलेंट भी तो है।
<laughs> नहीं,
ऐसे माँ बाप का साथ तो सबको मिलता है, श्रेय का भी साथ कभी कभी मिलता है, बट टैलेंट नहीं होता तो all this would have fallen flat.
मैं कहता हूं कि वो भी किसी ने दिया है, वरना वो आता नहीं।
Do you observe life बहुत बारीकी से? मुझे जब जब आपकी फिल्म देखता हूं मुझे ये एहसास होता है।
देखिए, मुझे क्या लगता है कि हर शख्स हर चीज बारीकी से देखता है शायद हर शख्स उस चीज़ को रजिस्टर नहीं करता।
ओके।
उसकी जो याददाश्त है या उसका जो कैनवस है, मन का जो कैनवस है, उसके ऊपर हर चीज़ इतनी चिपकती नहीं है जितनी शायद हमें चिपकती है, क्योंकि हमें शायद व्यक्तियों में, इंसानों में, उनकी जो इमोशंस है उसमें हमको एक, हमको अच्छा लगता है उसमें झांकना, उसमें समझना और इवेल्युएट करना कि इस आदमी ने इस पल ऐसा क्यों किया।
हम्म हम्म।
अगर आपकी कल्पना शक्ति में ताकत है तो जो माल आपके पास है उसमें से आप कुछ नया ना क्रिएट करो तो एटलीस्ट महसूस करा सकते हो कि ये नया है,
हम्म। क्रिएट कर सकते हैं। <laughs> अच्छा, क्रिएट ना भी करो, एटलीस्ट एक इल्यूजन क्रिएट कर सकते हैं।
कि ये नया है।
हाउ इजी और how difficult is it to, आज की तारीख में, टू बिकम अ writer?
देखिए, एंट्री तो शायद आजकल कम्युनिकेशंस के मीन्स इतने ज़्यादा हैं कि ईमेल के ज़रिए, इंटरनेट के किसी वेबसाइट पे you know log in करके कम्युनिकेट करके किसी भी तरह, या लोगों को पर्सनली मिलके, या कोई अच्छी चीज़ जो आपने लिखी है उनको भेजकर शायद आप उन तक पहुंच सकते हो।
हम्म।
फेसबुक जैसे आज एक, एक उस पे मैंने बहुत अच्छी लाइन सुनी कि किसी एक आदमी एक भिखारी को भीख दे रहा था और उसने कहा मैंने आपको कहीं देखा है, तो बोले हम लोग फेसबुक पे साथ में है ना, तो फेसबुक पे तो हर शख्स आज जुड़ जाता है।
हम्म। <laughs> ये सुना नहीं, ये आप ही का डायलॉग हो सकता है। <laughs>
आज क्या हो गया है कि फेसबुक और ये सारी चीजों की वजह से लोग ट्वीट कर देते हैं, ट्विटर में फॉलो करते हैं, तो शायद एंट्री डिफिकल्ट ना हो, लेकिन किसी नए आदमी को अगर अच्छी तरह एंट्री लेनी और यहाँ पे एक जगह, एक मकाम बनाना है, तो सबसे अहम बात यह है कि जो चीज़ यहाँ मिसिंग है वो अगर आपके पास होगी तो आपकी जगह कोई हिला नहीं सकता, और वो है आपका ठहराव, आपका मकाम और आपका ओरिजिनल थिंकिंग।
हम्म। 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 हम्म।
आप जहाँ पहुंचना चाहते हैं उसके लिए आप अगर कोई ओरिजिनल अच्छी चीज़ लेके आएंगे तो कोई चीज़ आपको रोक नहीं सकती, क्योंकि इवेंचुअली तो कंटेंट ही जीतता है।
हम्म। करेक्ट।
आज वो ओ my God आप देखो या कोई भी ऐसी पिक्चर देखो जिसमें कंटेंट था तो उन लोगों ने राज किया, वरना हो सकता है कोई पिक्चर सुपरहिट हो जाए आंकड़ों के हिसाब से, लेकिन वो इमीडिएटली मोस्ट फॉरगेटेबल हो जाती, लोगों को याद भी नहीं रहती कि ऐसी कोई पिक्चर आई थी, हालांकि वो उस वक्त की, इस दौर को शायद बहुत बड़ी कलेक्शन कर चुकी हो।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म, हम्म, हम्म।
तो that way I am saying कि इस एंट्री में, मतलब एंट्री अगर करनी है अच्छी, तो आपके पास कुछ ओरिजिनल थॉट होना चाहिए और उसके लिए आपको वक्त देना चाहिए। Everybody is in a hurry.
Perseverance, Perseverance.
Uh, काफी समय तक ये सुनने को मिलता था कि हेरा फेरी पार्ट थ्री भी बनने वाली है, फिर अचानक वो बात एकदम खत्म हो गई।
जी।
तो where does Hera Pheri part three actually stand? बनने वाली है या नहीं बनने वाली है?
अब हंड्रेड परसेंट बनने वाली है। एक्चुअली क्या पार्ट टू के बाद सर मैंने तो सोचा था कि अब मुझे ब्रेक चाहिए, नहीं तो मैं अ, उसी तरह का लिखता रहूँगा और वही टाइप की चीज़ें बार बार करता रहूँगा।
Oh, that's good news.
तो मैंने कहा था फिरोज भाई से, मेरे निर्माता से, कि आप किसी और के साथ कर सकते हो। तो उन्होंने फिर या बिकॉज प्रियन जी ने पहला डायरेक्ट किया, दूसरा मैंने किया, और मैंने भी किया क्योंकि सतीश कौशिक जी की डेटें मैच नहीं हुई, तो I came into the arena के since I am the writer I will know the film best करके मैंने डायरेक्ट करी।
You actually were ready to give up that franchise. Correct. आपको पैसे कमाने का शौक कम है।
<laughs> नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन मुझे आ, मतलब अपने हिसाब से अगर काम होता है ना तो मजा आता है।
<laughs> अच्छा, हाँ, हाँ।
और म, म, अगर मैं डिलीवर ना कर पाऊं, सी लोगों ने बहुत गलत फहमी करी कि प्रियन जी के साथ ये काम नहीं कर रहे हैं, दोनों में कुछ है, ये वो है।
हम्म, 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 उस बात का। हम्म। हम्म,
But because we were doing the same kind of stuff for a long time, I wanted a gap, I didn't want to repeat that.
hmm, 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 Correct.
Similarly Hera Pheri में भी फिर उन्होंने अनीस भाई के साथ शुरू करना, करने का प्लान किया, बट देन समहाउ वो भी उस वक्त नहीं हुआ।
हम्म, हम्म, करेक्ट।
तो अब जाके मैंने फ्रेशली, क्योंकि अभी थोड़ा गैप आया है तो मैं भी मूड में हूँ, तो मैंने पार्ट थ्री की बहुत अच्छी स्क्रिप्ट ऑलरेडी लिख के रेडी कर दी है, now finalized and I am going to write it, and who will be the the team members, उसके ऊपर सस्पेंस है जी, writer director
अच्छा, the script is final. Oh, very nice. Hmm, director आप ही होंगे, director, मगर अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी, परेश रावल हो नहीं हो, ये
हो भी सकता है नहीं भी हो, क्योंकि अभी जिस तरीके से मैंने कहानी लिखी है ना, तो उसकी रिक्वायरमेंट कुछ और ही है।
हम्म, हम्म,
वो तो जब पता उतरेंगे तब मजा आएगा।
ये जो कॉपीराइट एक्ट में बदलाव आया है, जहां पर राइटर्स को भी, अ, हिस्सेदार बनाया जाता है प्रॉफिट्स में, अ, इसके बारे में रोशनी डालिए, इसके ऊपर रोशनी डालिए। And plus is it the right thing Indian conditions में bollywood को देखते हुए?
सी, पहले तो it was right to copy था, तो हम लोग को जो दिखता था हम कॉपी कर लेते थे, उठा ही लेते थे ना।
कॉपी <laughs>
अभी ये कॉपीराइट एक्ट आया है, मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है।
हम्म,
और ये जैसे कि मीडिया का भी माध्यम नया है तो बड़ा इंटेंस है, धीरे धीरे वो भी एक ठहराव वाला और मैच्योरिटी वाला हो जाएगा।
हम्म, हम्म,
हर चीज़ को ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं बोलेंगे वो लोग।
बिल्कुल, बिल्कुल। <laughs>
As the time will go even they will grow.
Correct.
Similarly ये जो एक्ट आया है ना, ये भी अपने आप में एक बहुत ही अच्छी बुनियाद डाल रहा है।
हम्म, हम्म,
देखिए, अब writer उसका हिस्सा हो, निर्माता भी हो, और इन सब के साथ जो कोई भी director ने भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया है तो वो भी हो, ये सब बात की बात है। बट मूलभूत रूप से आज किसी एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी इंटेलेक्चुअल भी हो सकती है। पहले तो हिंदुस्तान की जनता उस चीज का स्वीकार करे, वही बड़ी बात है कि ये भाई एक बौद्धिक भी एक चीज है, वो हवे में नहीं है, वो है, एक आइडिया है।
हम्म। चीज है। हम्म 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 हम्म।
तो वो आइडिया के ऊपर जो अधिकार का एलिमेंट है वो हिंदुस्तान में जो दाखिल हुआ है, बहुत बड़ी बात है। I am very happy about it.
Neeraj ji, I am just getting a little more greedy.
हाँ,
आपसे बात करते वक्त इतना मजा आता है। मैंने एक्चुअली लास्ट क्वेश्चन पूछते वक्त कहा था कि आखिरी सवाल, बट आखिरी सवाल अब uh, तीन आपके मजेदार डायलॉग्स जो लिखने में आपको मजा आया एंड जिन्हें सुनकर लोगों को बहुत मजा आया। तीन डायलॉग्स एंड सिचुएशन बोल के रिपीट कीजिए प्लीज, because you got a great style of narration.
मुझे एकदम तो याद ही नहीं आएगा। Yeah, I know, but see, uh, whatever is, uh, being created is completely forgotten, and that is the main reason I am an improviser.
Hmm.
अगर आपने मुझे actor के तौर पे लिया और अगर मैं डायलॉग बोलता हूँ, आपने कट किया, बोला वन मोर विल टेक, तो मैं कुछ और ही बोलूँगा।
Hmm, hmm. हम्म, हम्म। अच्छा, हाँ, ओके, यू कीप इम्प्रोवाइजिंग।
आप बोलेंगे वन मोर, तो मैं कुछ और ही बोलूँगा। अगर मैं ढाई सौ शो करता हूँ नाटक के, तो पूरे ढाई सौ शो में मैं डायलॉग्स अलग-अलग बोलता हूँ, क्योंकि जो हो गया वो मेरे लिए हो गया।
हाँ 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 हाँ।
It does not generate any you know this for me when I am creating it.
hmm, हम्म,
बाकी तो आई एम, आई एम <laughs>
हाँ, मगर इम्प्रोवाइज करके भी बोल दीजिए। Will enjoy because we know you will improvise so well.
नहीं, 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 मैं तो, मैं आपको कहूँ कि मैं लास वेगस में गया था और वहाँ पे पहली बार ये जुए का माहौल देखा तो हम लोग तो पागल ही हो गए कि ऐसा रंगीन जुआ, ऐसी जगह जहाँ कोई गड़ी नहीं, and they keep, uh, pumping oxygen so that you are awake.
एक डायलॉग। हाँ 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 हाँ, करेक्ट। हम्म, हम्म, हम्म,
और मैं जब कसीनो से बाहर निकला तो एक भिखारी वो रो धो के बोल रहा था, साहब दो दिन से कुछ नहीं खाया, कुछ दे दीजिए।
हम्म, हम्म।
तो मैं थोड़ा मूड में था, मैंने उसको सौ डॉलर दिए। मैंने बोला देख, दो डॉलर का खाना खाना और बाकी का जुआ खेल। तो उसने बोला नहीं जुए का है सर, जुए का रखा हुआ है, खाली खाने का नहीं है। तो इतना ऑब्सेशन होता है वहां पे जुए का।
Well, this more than makes up for the three or five dialogues I was looking for. Neeraj ji, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, आपके साथ बात करके मेरे ख्याल से आधा ही किलो खून मेरा बढ़ जाता है, because you constantly keep making people laugh, you know. And जैसा और भी मैं कहता हूँ कि बहुत बारीकी से आप जिंदगी को देखते हैं। That comes across in your acting as well as writing. Please remain the way you are. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you. तो दोस्तों, ये थे neeraj vora। इनको स्क्रीन पर आपने देखा है, पर्दे के पीछे देखा है, बिकॉज, uh, इनकी स्क्रिप्ट्स आपने देखी है, इनकी डायरेक्ट की हुई फिल्में देखी है, एंड आने वाले दिनों में, महीनों में, सालों में भी ये आपको एंटरटेन करते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही।